हलो और विल्कम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो स्क्राइब प्लस सी एसेस को ले करते हैं आजए देखते हैं आज का विश्य क्या है तो यहां पर देख लिए एक ड्रॉप डाउन बनाने के लिए जैसे वेबसाइट जब भी आप बनाते हो तो आपको ड्रॉप डाउन बनानी पड़ती है ठीक है और यहां पर वो ड्रॉप डाउन वाली कोडिंग मैंने कर रहती है ठीक है यह देख सकते हैं यह ड्रॉप डाउन वाली कोडिंग है और अगर मैं इसको सेव करता हूं चलाता ह हुआ है जैसे ही हम यहां से हटते हैं तो यह drop down हट जाता है लेकि जैसे हम यहां पर जाते हैं आपको यह drop down नजर आती है I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कि यह किस तरीके से बनाया गया है ठीक है और इसकी जो कोडिंग है वो मैं description में देने की कोशिश करूँगा ठीक है और अगर आपको यह video पसंद आया तो आप इसे शेयर किजेगा और साथ-साथ चैनल को भी subscribe जरूर किजेगा ठीक है थैंक्यू फॉर वाचिए